अलादिन की कहानी ने बच्पन में आपको भी इंट्रेंट तो जरूर किया होगा कभी न कभी आप भी अरेबियन नाइट सीरियल की दिवानी रहे होगे और जो लोग अलादिन को पसंद नहीं करते उन्हें भी कम से कम इसका नाम तो जरूर सुना होगा एक समय ऐसा भी था जब छोटे बच्चे टीवी पर अलादिन नाम का एस सीरियल देखकर ही अपनी शाम गुजारते थे हालांकि आज के साइंटिफिक दौर में ये सवाल तो बेमानी है कि अलादिन की कहानी घटना सच थी या चूँ लेकिन फिर भी क्या आप यकीन करेंगे कि अलादिन के चक्कर में धाई करोड का घोटाला हो गया हमारे इस वीडियो में आखिर तक बने रहे ये तो हम अलादिन से जुड़े और भी रियल फैक्ट्स आप तक पहुँचा सकते हैं जानकारी के मताबिक अलादीन की कहानिया आज से लगभग 300 साल पहले दुनिया के सामरे आई Arabian Nights नाम की एक किताब में कुल 1000 कहानिया मजचूद हैं और इंड में से एक कहानी है अलादीन की अलादीन की ये कहानी बहुत ही फेमस हुई इस कहानी में अलादी नाम के एक लड़के को एक चिराग मिलता है वो इस चिराग को उठाता है अभी वो इस चिराग को ठीक से देखी रहा होता है कि अज्जाने में ही वो इस चिराग को घिस देता है जिससे उस चिराग में से एक जिन्द पैदा होता है और अचानक उसके सामने प्रकट होकर उससे पूछता है क्या हुक्म मेरे आका? दरसल एक गरीब लड़के अलादीन को मिला हुआ ये चिराग एक जादुई चिराग रहता है उससे चिराग में एक जिन बंद रहता है जो कोई भी उससे चिराग को हासिल करता है और चिराग के मालिक के घिसने पर चिराग से निकल कर उसके इच्छाए पूरी करता है जिसके हाथ में चिराग होता है वो जिन उसके बता हुए काम को करता है अब आप ये सोच रहे होंगे ये तो केवल किस से कहानियों की बाते हैं? ऐसे कहानिया भला कहां सच होती है? दुनिया में ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो इस तरह से कहानियों पर यकीन करते हैं दरसल जिन एक अर्बी शब्द है हम इंसानों के बीच जिन और जिननात के उपस्तिते की कल्पना इस तरह की कहानियों में कीर जाती है ये मुसीबत में पड़े हुए इंसानों की मदद करते हैं जो लोग बेकसूरों और गरीबों को परेशान करते हैं ये उनको दंड भी देते हैं लेकिन इस तरह की कहानियों का आम इंसान की बीच में लोकप्रिय होना इस बात को भी दर्शाता है कि कहीं ना कहीं एक आम इनसान अपने जिंदकी की हालातों में इतना परेशान हो जाता है कि उनसे निकल ही पाना मुश्किल हो जाता है और जब तक वो अपने तमाम प्रियास करके हार जाता है तब तक उन गमों और तकलीफों को भुलाने का उसे एक आसान तरीका नज़र आता है कि वो अपने आप में से एक ऐसे हीरो की कलपना करता है जो उसके सामने आकर उसकी मर्जी के मताबिद उसे सुक सुविधाय और संपन्न नदा देता है साथी जो उसे परेशान करता है वो उसे दंड भी दिलाता है जब कोई लेखक या कहाने कार इस तरह की कहाने लिखता है तो वो कहीं न कहीं आम गरीब और परेशान आदमियों के इनी सपनों को एकाकार देता है वो अपने कलपनाओं के जरी आम इंसान के तकलिफों में उनके लिए किसी फरिष्टे को लाकर खड़ा कर देता है लेकिन हाकिकत में ये केवल कहानियों में ही होता है बीथते समय के साथ इस तरह की कहानिया जब लोगों में लंबे समय तक popular रहती हैं तो आम जैन मानस में लोग ये भी मानने लगते हैं कि सच में पुराने समय में एसा कोई करदार हुआ होगा जिसने उस समय की लोगों की समस्याओं को जादो की छड़ी गुमा कर दूर कर दिया होगा इस कहानी के आखरी में अलादीन अपने जिन्न को एक आखरी हुक्म देता है और उसके बाद ये कहानी वही समाप्त हो जाती है क्या आप जानते हैं कि अलादीन ने अपने जिन को आखिर में क्या हुक्म दिया था अलादीन ने अपने जीवनकाल में मरने से पहले अपने जिन को यही हुक्म दिया था कि जा मेरे भाई जमीन में दफन हो जाता कि जो तुझे पाना चाहे तो उसे उसके मरने की बाद मिले और तेरी ताखत से इस दुनिया में अब ना पैदा हो कोई बुराई क्या सच में जिन इतने अच्छे होते हैं जितना कि अलादीन की कहानी में बताया गया है जिन शब्द अर्भी भाषा से लिया गया है लेकिन पुराण में जिन जिननी और जिननात के बारे में कुछ और ही कहानी है पुराण के नुसार जिन हवाओं से पैदा होते हैं यानि उपर ही हवाओं से लेकिन उपर कि ये शक्तियां सकरात्मक भी हो सकती हैं और नकरात्मक भी जिन आपके लिए उतने ही बुरे हो सकते हैं जितनी बुरी आपकी सोच है आपके लिए वैसे ही समंद बनाते हैं जैसे कि आप उनके साथ रखना चाहते हैं कुराण के निसार जिन इंसानी जिन्दगी में दखल अंदाजी कर सकते हैं उन्हें ये अधिकार होता है लेकिन इसके लिए जिन्पे के लिए जरूरी होता है कि वो इनसानों के साथ सम्मंध स्थापित करें इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो इस बात पर यकीन करते हैं कि जिन हम इंसानों का इलाज भी कर देते हैं खासतोर से हमारे देश भारत में तो ऐसे बहुत सी लोग आपको मिल जाएंगे जो इस बात का दावा करते हैं कि उन्होंने जिनने से इलाज कराया है और वो ठीक भी हो गए है ऐसे ही सोच वाले एक इंसान थे उत्रपदेश के मेरट के एक डॉक्टर लाइक अहमद ऐसा नहीं है कि लाइक अहमद पढ़ी लिखे नहीं थे बलकि वो पेशे से एक डॉक्टर है अच्छे खासे पड़े लिखे इंसान साल 2020 में उनके सामने एक एकरमुद्दीन नाम का शक्सा है जिसकी मा बीमार थी लाइक अहमद ने उसकी मा का इलाज कर दिया और वो ठीक हो गई इसके बाद एकरमुद्दीन सोचा कि नई डॉक्टर लाइक अहमद को मुर्गा बनाया जा सकता है इसके लिए उसने डॉक्टर लाइक अहमद को एक जादूई चिराग के बारे में बताया और उसने डॉक्टर को 5 लाख को चिराग की मदद से 7 लाख में बदल दिया ये देखका डॉक्टर लाइक एहमद का लालच उनके सिर चड़ कर बोलने लगा उन्होंने एकरामुद्दीन को पूरे धाई करोड रुपे दिये ताकि वो पैसे को डबल कर सके इसके बाद एकरामुद्दीन वहां से ऐसे गायब हो गया जैसे गधे के सर से सींग गायब हो जाते है उसके चाने के बाद डॉक्टर को ये समझ में आया कि भाईया उनका तो पूरी तरह से पोपट बन गया अलादीन के चुरा के नाम पर इकरमुद्दीन उन्हें धाई करोड का चूना लगा गया जहां पूरी दुनिया को ये मालुम है कि अलादीन के चुरा को घिसने से उसमें से जिन्न निकलता है और मुँ मांगी मुरादे पूरी करता है लेकिन डॉक्टर लेक एहमत को तो पसनल एक्सपिरियंस से ये बात समझ में आ गई कि अलादीन के चुरा के चकर में उनके पूरे के पूरे धाई करोड रुपे गायब हो गए हालां कि बाद में इकरमुद्दीन मेरट पुलिस की गिरफ्त में आ गया और जब पुलिस ने उससे सकती से पूछ ताश की तो पुलिस के भी होशुड गए क्योंकि एकरमुद्दीन का यही धंदा था वो अलादीन के चिराग के नाम पर लोगों को बेवकूफ बनाय करता था और उनसे पैसे एठा करता था इन तमाम समस्याओं के बीच आपको यह बात जानकर हैरानी होगी कि हाकिकत में अलादीन के पपा चायना से थे और फाइनली अलादीन का चिराग भी आज की तारिख में चायना में मौझूद है मतलब चायना वाले आज से 300 साल पहले अपना अलादीन इंडिया में प्लेस कर गए थे जबकि हाकिकत में ना तो अलादीन का कहीं महल मौझूद था ना ही अलादीन और ना ही उसका चिराग और सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर अलादीन सच में कभी पैदा हुआ होता तो आज उनका कोई ना कोई वंश्रस तो जिन्दा होता उनके बच्चों के बच्चों के बच्चों के बच्चों के बच्चों के रूप में कोई तो हमारे सामने होता अलादीन की कहानी के बारे में दूसरा सवाल ये उठता है कि अगर अलादीन की कहानी सच होती तो सच में उसका चिराग होता तो अलादीन उस जिन्न के जरीए खुद को अमर करवा लेता और आज भी दुनिया में मौझूद होता दुनिया का भला कर रहा होता लेकिन अच्छा हुआ कि अलादीन ने अपने मरने से पहले अपने चिराग को जमीन के भीतर दफना दिया वरना इस चिराग के चक्कर में हमेशा जगडे फसाद होते रहते आज की तारिख में तो थीसरा चौथा पांचवा न जाने कितने विश्विद्ध हो जाते हैं अरेबियन नाइट्स की जिस किताब में अलादीन की कहानी का जिक्र किया गया है उस किताब के रुसार अलादीन का चिराग आज चायना में मौझूद है वो उसे स्थान पर दफन है जहां अलादीन की पिता की कब्र मौझूद है लेकिन अगर ये बाद चीनियों तक पहुँच गई तो हो सकता है चीन की सरकार चिराग के चक्कर में चीन की एक-एक इंच जमीन को खोद डाले और अलादीन की चिराग को ढूण कर निकालने की पूरी कुशिश कर ले और फिर भी अगर चिराग नहीं मिला तो ये भी हो सकता है कि इस देश से वो हमें उठवा ले भले ही दुनिया की ज्यादत लोग अलादीन की चिराग के इस कहानी पर भरोसा ना कर रहे हों लेकिन जो लोग इस कहानी पर भरोसा करते हैं उनकी लिए अलादीन का चिराग आज भी चीन के उस माल की तरह है जो चला तो चान तक वरना दुकान से घरता है क्योंकि अलादीन के चिराग के नाम पर जो लोग दूसरों को बेवकूफ बनाने का धंदा करते हैं उनका तीर तुक्का अगर एक बार लग गया तो समझ लीजे कि उनकी चांदी हो गई उन्हें अलादीन का चिराग से जिन्द मिले या ना मिले लेकिन उसके नाम से दूसरों को ठगने और अपनी रोजी रोटी को चलाने का जरिया तो मिल ही जाता है वैसे आप अलादीन की इस कहानी के बारे में क्या सोचते हैं क्या आपको भी एक कहानी सच लगती हैं अगर नहीं तो जो लोग इससे अंदर विश्वास पर भरोसा करते हैं और इसके चकर में अपना सब कुछ लुटा बैठते हैं उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे और सबसे बड़ी बात आप हमारे इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जुरू बताए हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद